तो दोस्तों, कितनी बार आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पर रेड पड़ती है और जैसा कि रेड मूवी में भी आपने देखा है कि एक घर में से काफ़ी सारा सोना निकलता है। तो आपको भी एक क्वेश्चन होता होगा कि मान के चलो कि आपके घर में या किसी के भी घर में रेड पड़ती है तो आप कितना सोना रख सकते हैं कि जिसका आपने इनकम प्रूफ नहीं बताया हो, तो भी गवर्नमेंट उसको सील नहीं करेगी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि आप विदाउट प्रूफ कितना सोना अपने घर में रख सकते हैं जिससे गवर्नमेंट इसको सील नहीं करेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है आजकल हमारा देश पूरा की पूरा ही पूरा डिजी डिजिटलाइजेशन की ओर बढ़ रहा है। यानी कि आप आपका पान कार्ड या मेरा पान कार्ड डालोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी इनकम कितनी है, आप कहाँ कहाँ पर कितना रुपया खर्च करते हो, आपकी कहाँ कहाँ से इनकम आती है, कितनी इनकम आती है, वो पूरा की पूरा डिटेल आप कोई भी डिवाइस के अंदर ले सकते हो अगर आप एक सिंपल अपना पान कार्ड डालते हो तो। तो इस हिसाब से देखने जाओ तो आपने आपकी अपनी इनकम के ऊपर कितना टैक्स भरा है वो भी गवर्नमेंट को पता चलता है। इस हिसाब से अगर आपकी इनकम थोड़ी भी ज़्यादा होती है या थोड़ी भी कम होती है, आपके खर्चे कभी ज़्यादा हो जाते हैं या कम होते हैं, उस हिसाब से अगर आपने टैक्स नहीं भरा है तो गवर्नमेंट को ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। इसका मतलब कि मान के चलो कि आपकी जितनी इनकम है वो बढ़ जाती है और आप उसको नहीं बताते हो तो गवर्नमेंट को तुरंत पता चल जाता है कि आपकी इनकम में इनकम इंक्रीज हुई है पर आपने उस पर टैक्स नहीं भरा है। तो इन इस केस में आपके घर पे इंक्वायरी आ सकती है या आपके घर पे रेड पड़ सकती है। तो उस केस में आपके घर में कितना सोना हो सकता है कि उस पर अगर आपने उसका प्रूफ नहीं दिया हो, कोई इनकम नहीं बताई हो, तो भी आप उतना सोना सुरक्षित रख सकते हैं विदाउट इनकम प्रूफ। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि वो कौन कौन से प्रूफ है और अपने को कितना सोना है जो आप अपने घर में रख सकते हो वो भी विदाउट इनकम प्रूफ। उससे वो जानने से पहले हम हमारे इंडिया की एक मानसिकता जान लेते हैं कि हमारे इंडिया में एक Gold को एक इन्वेस्टमेंट के रूप में दिखाया जाता है। इट मीन्स अगर आपने आपका भले रुपया रुपये में आपने इन्वेस्टमेंट किया हो, डॉलर में इन्वेस्टमेंट किया हो, भले उसकी वैल्यू ऊपर नीचे हो सकती है, पर आप ये समझते हैं, हमारी इंडिया में ये समझते हैं लोग कि आपने जो Gold में इन्वेस्टमेंट हमने किया हुआ है वो कभी ज़्यादा नहीं होगा तो कम भी नहीं होगा। हमारे इंडियन लोग ऐसा समझते हैं। इस इसलिए ही तो हमारे इंडिया में Gold को इनहेरिटेंस मतलब कि आगे की आने वाली पीढ़ी को भी दिया जाता है। इसलिए हमारे कई सारे घरों में ऐसा कहा जाता है कि ये हमारा पुरखों का सोना है, ये हमारे दादाओं का सोना है, ऐसा कहा जाता है। इसका मतलब कि वो सोना पीढ़ी टू पीढ़ी चलता रहता है। इसको ध्यान में रखते हुए central board of direct taxes ने 1994 के अंदर ये डिसाइड किया था कि विदाउट प्रूफ आप अपने घर में कितना सोना रख सकते हो। यही चीज मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने 2016 के अंदर रिपीट की हुई है कि आप अपने घर में इतना सोना विदाउट इनकम प्रूफ रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि आप विदाउट इनकम प्रूफ अपने घर में कितना सोना रख सकते हो। अगर आपके पास प्रॉपर प्रूफ है, आपने पूरा इनकम बताया हुआ है, तो आप आपके घर में कितना भी सोना रखो उसके ऊपर कोई लिमिटेशन नहीं है। गवर्नमेंट को अगर आपने प्रॉपर उसमें इन्वेस्टमेंट दिखाया हुआ है, उसका प्रूफ दिया हुआ है, तो आप अपने घर में कितना भी सोना रखिए, उसका कोई इश्यू नहीं आएगा। पर मान लो कि आपके पास प्रूफ नहीं है तो।
तो एक मैरिड वुमन अपने नाम पर 500 ग्राम सोना और एक अनमेरिड वुमन अपने नाम पे 250 ग्राम सोना रख सकती है। एक मैन अपने नाम पर 100 ग्राम सोना रख सकता है। तो ये हमारे गवर्नमेंट की तरफ से डिसाइड किए जाने वाले सोने के ग्राम्स हैं जो जो अपने हिसाब से उनके नाम पर रख सकते हो विदाउट इनकम प्रूफ। तो मान लो कि कभी आपके घर में रेड पड़ती है या आपके आपके कहीं भी रेड पड़ती है, तो अगर इतना सोना निकलता है उनके नाम पर तो गवर्नमेंट इसको सील भी नहीं करेगी, ना ही इस पर कोई भी इनकम प्रूफ मांगेगी। तो इससे बचने के लिए आपको ज़्यादातर अगर आपके घर में रेड पड़ती है तो आपको हमेशा एक बात का ध्यान रखना है कि जो भी नाम का सोना है उसके ऊपर एक पर्ची लगा के रखिए, तो जब भी रेड पड़े या आपने इंक्वायरी आए तो आप इजीली बता सकते हो कि ये सोना ये भैया ये व्यक्ति के नाम पे है, तो आप इजीली उससे सॉल्व कर सकते हो। तो जानकारी के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।